नमस्कार, मैं महक स्वागत करती हूँ आपका news wing में। अक्सर एक ऑटो ड्राइवर और एक पैसेंजर में बकझक देखने को मिलती है। ये बकझक क्यों होती है तो हम हम ये जानने के लिए निकले हैं। तो हम बात करेंगे एक ऑटो ड्राइवर से और पैसेंजर से, और क्या कुछ कहना है उनसे ही जानते हैं। सर, क्या कहना चाहेंगे ऑटो ड्राइवर के व्यवहार पर जो मनमानी जो तरीके से भाड़ा वसूला जा रहा है, महंगाई को लेकर पेट्रोल डीजल जो बढ़ रहे हैं, इस पर क्या विचार है?
जैसे कोरोना लेकर के जो बढ़ा रेट, उसमें अभी कमी नहीं किया जा रहा है। उसी रेट पर कम पैसेंजर ले जाना था तो बढ़ा दिया गया था, वहाँ तक ठीक था, लेकिन अब उसी भाड़ा को अभी भी लिया जा रहा है। यही परेशानी है पैसेंजर के साथ। हम लोगों को करना पड़ा दस रुपया। ये बोले कि मतलब यहाँ का भाड़ा बीस रुपया है तो पच्चीस रुपया लिए दिए।
तो इसी तरह का जो ऑटो ड्राइवर है कुछ जहाँ बीस लेना चाहिए वो पच्चीस ले रहे हैं, लेकिन जो ऑटो का भाड़ा है वो तय बीस ही है।
और कोई इसका मैं कहना चाहूँगा कि इसका पुनर्निर्धारण हो, ताकि इन लोग को भी पता चल जाए कि हमको डिस्टेंस का जो भाड़ा होता है रूट वाइज, फिर से इसका रिवाइज एक तैयार होना चाहिए।
भाड़ा क्या लेना है?
किसी किसी ऑटो वाले का व्यवहार ठीक नहीं रहता है और कभी कभी किराए को लेकर, अक्सर किराए को ही लेकर होता है। तो कुछ पाँच दस रुपये कहीं कहीं उनको लगता है कि लोकल पैसेंजर नहीं है तो थोड़ा ज़्यादा मांग लेते हैं पैसा, इसी वजह से होता है। दूसरा वजह सबसे है कि वो जिस गंतव्य की ओर जाते हैं, बोल के जाते हैं कि हम वहाँ जा रहे हैं, कभी उसके पीछे ही वो छोड़ देते हैं। अक्सर यही होता है, बाकी सारे लोग नहीं हैं, लेकिन ये छोटी छोटी बातों को लेकर अक्सर ऑटो वाले से बकबक होती रहती है।
मेरा कहना है कि मनमानी तो नहीं वसूलना चाहिए। देखिए हम लोग, हमारी ये है कि आखिर वो भी मेहनत कर रहे हैं अपने परिवार के लिए, इसलिए हम लोग चाहते हैं कि जो वाजिब भाड़ा है, हम लोगों का तो कहना है कि कम से कम मीटर सिस्टम रहता तो और भी अच्छा था कि मीटर के हिसाब से पैसा देते, और हम लोग देते भी हैं। कभी मनमाना के ये में विरोध में कभी हम लोग कोई बात नहीं करते हैं। जो वाजिब भाड़ा जो ले रहे हैं, लेना चाहिए, वो सही है उनके लिए। वक्त करीब आठ दस साल, पंद्रह बीस साल पहले की बात है, पाँच रुपया से दो रुपया से शुरू की थी मैं, दो रुपया लोकल भाड़ा दो रुपया, और अभी वही लोकल भाड़ा पंद्रह रुपया हो गया है।
हाँ,
लेकिन फिर भी जैसे बहुतों के पास जो अपनी प्राइवेट गाड़ी नहीं है, स्कूटी वगैरह, तो उनकी मजबूरी है कि जाना पड़ रहा है।
हम्म स्कूटी नहीं है। हाँ, इससे वो क्लास कम कर पा रहे हैं, पढ़ाई भी उनके लॉस हो रहा है,
क्लास कम पा रहे हैं, हाँ लॉस हो रहा है, समय पर नहीं पहुंच पा रहे हैं।
पहुंच पा रहे।
जैसे ऑटो वाले हैं, जब तक ऑटो में सारे पैसेंजर नहीं भरते हैं तब तक वो लोग उसको नहीं छोड़ते हैं, इसलिए उनको तो थोड़ी परेशानी है।
अच्छा,
तो उस हिसाब से जैसे हम लोग का भी कहना है कि स्टूडेंट का थोड़ा कॉन्सेशन होना चाहिए, भाड़ा थोड़ा कॉन्सेशन।
आप क्या वजह मानते हैं जो ऑटो वाले मनमानी भाड़ा वसूल रहे हैं इस पर?
वजह वही है, तंगी आ जा रही है, महंगाई सबसे अधिक तो महंगाई की मार है इनकी, कि बहुत ज़्यादा महंगाई बढ़ गई है, जिसके कारण वो भी तंग है परिवार को चलाने में, बाल बच्चों को अच्छा परवरिश देने में, इसीलिए वो भी कभी कभी चिड़चिड़े हो जाते हैं और मनमानी भाड़ा लेते हैं।
ये तो अभी हमने पैसेंजर से बात की और हम अभी ऑटो ड्राइवर से बात करेंगे, उनसे जानेंगे जो मनमानी भाड़ा वसूला जाता है इसके पीछे का कारण क्या है। सर ये बताइए, बढ़ती महंगाई के कारण पेट्रोल के दाम बढ़ रहे हैं, डीजल के दाम बढ़ रहे हैं, सी एन जी के दाम बढ़ रहे हैं, जिससे लोगों को भी काफ़ी परेशानी हो रही है, आपको भी काफ़ी परेशानी हो रही है, इससे
हाँ तो है। हाँ। हाँ, परेशानी तो होती ही है। जैसे कि भाड़ा बढ़ गया है तो पैसेंजर लोग भी चाहता है कि इतना भाड़ा ना दे। अचानक बढ़ने के कारण वो लोग भी सोचता है कि ज़्यादा भाड़ा ले रहा है ये लोग।
जिस वजह से ऑटो ड्राइवर और पैसेंजर में बकझक भी हो जाती है।
हाँ, इसी कारण होता है यह।
वजह क्या मानते हैं आप इसको?
महंगाई।
महंगाई।
हाँ।
देखा जाए तो एक चार्ट रहना, चार्ट आप लोग द्वारा मीटिंग हो, होना चाहिए और चार्ट रहना चाहिए कि यहाँ से
नहीं, मीटिंग ऑलरेडी हम लोग के होता ही है, मीटिंग होता है। जैसे ऊपर से आदेश होता है तभी हम लोग भाड़ा बढ़ाते हैं, ऐसे भाड़ा नहीं बढ़ाते हैं।
एक निश्चित भाड़ा आप लोग का तय नहीं है,
हाँ, नहीं तय है, निश्चित भाड़ा तय है, तभी हम लोग बढ़ाते हैं, ऐसे नहीं बढ़ाते।
लेकिन देखा जाए तो कुछ ऑटो वाला कम पैसा लेते हैं और कुछ ऑटो वाले ज़्यादा लेते
नहीं नहीं, वैसा नहीं लेते हैं। वैसा एक आध को कोई नया नया जो होते हैं ना वही आगे पीछे लेते हैं। और ऐसे जो अपना अपना रूट में चलते हैं वो वो भाड़ा फिक्स वो लोग का है, जो भाड़ा तय किया गया है वही भाड़ा लेता है लोग।
मकसद के कारण है कि जहाँ बीस था वहाँ पंद्रह कर दिए हमी के भाड़ा। और जो बीच में घुस जाते हैं जैसे फरकट मारने वाला चाहे जो भी रिक्शा, बैटरी रिक्शा, वही सब भाड़ा जो है कम कर देते हैं। अब कांटा टोली के बीस रुपया भाड़ा हुआ, दस रुपया भाड़ा था तो उसमें भाड़ा नहीं घटा, मगर इस इस रूट में बीस था तो हम के पंद्रह कर दिए। काहे कर दिए कि यहाँ के पैसेंजर जो है हम के मिला के चलता है, हम भी पैसेंजर के भी मिला के चलते हैं। जानता पैसेंजर के यहाँ दस बजे भी रात में आएंगे तो गाड़ी हमको मिल जाएगा। जितना हम हम के पैसेंजर के इज्जत देते हैं, पैसेंजर के चलते हम के दो रुपया कमाते हैं चाहे दस रुपया कमाते हैं। पहले के सिस्टम क्या था कि अगर डेढ़ सौ रुपया कमाते थे तो उसमें पचास बच जाता था। अभी के क्या सिस्टम के चार सौ रुपया भी कमा रहे हैं तो पैसा नहीं बचता है। अगर स्कूल फीस देना है तो फिर किसी से लीजिए, फिर कुछ कमाइए तो फिर दीजिए, वो सही चल रहा है में, समझ गए। पालन पोषण तो हो ही रहा घिस पीस के, क्या किया जाए। महंगाई के ऊपर सरकार देख कहाँ रहा है। सरकार जो बोले कि हम घटा रहे, जो तेल था पंचानवे रुपया वो सीधे दो सौ रुपया हो गया।
जी मैम, हम लोग भी तो मर रहे हैं। हम लोग के भी ऑटो का दाम बढ़ गया तो हम लोग भी तो भाड़ा बढ़ा देंगे।
हैं। देखिए जो पैसेंजर उनका कहना है या फिर वो उन लोगों का मानना ये होता है कि ऑटो ड्राइवर अब मनमानी भाड़ा वसूलते हैं।
आ, आ, नहीं नहीं, ये गलत है। पेट्रोल का दाम कहाँ छियासी रुपया था, अभी हो गया एक सौ आठ रुपया। और गाड़ी का दाम जो हम लोग खरीदते थे एक लाख पंद्रह हज़ार में, वो गाड़ी के खरीद रहे एक लाख दो लाख चौंसठ हज़ार में। कागज़ बनता था आपका साल में भरते थे टैक्स का, तो अभी सरकार अभी एक पंद्रह साल का टैक्स एक ही बार ले जोड़ ले रहा है।
है सर, दो चार गो टेम्पो ड्राइवर जो लफुआ जो गांजा डेंड्राइट पी करके कम चलाता है, सोचता पैसा सवारी से लूट ले। बाकी पंचानवे ठीक है, लेकिन पाँचे के चलते पूरा टेम्पो ड्राइवर बदनाम है।
तो देखा आपने, हमने पैसेंजर और ऑटो ड्राइवर दोनों से बात किया और सबने अपनी अपनी एक राय रखी। कहीं ना कहीं जो ऑटो ड्राइवर और पैसेंजर में बकझक होती है, इसकी वजह एक महंगाई भी है और लोगों ने भी अपनी राय रखी। लोगों का कहना है कि ऑटो ड्राइवर को एक भाड़ा तय कर लेना चाहिए, उसी हिसाब से भाड़ा भी लेना चाहिए। तो ऐसी तमाम खबरों के लिए बने रहे हमारे साथ हमारे चैनल news wing के साथ।